Good morning students, today we start exercise 15.1। इसका आज हम फिफ्थ सम स्टार्ट करेंगे। Draw a line segment A B of length 5.5 centimetre. इसका ए पार्ट क्या है? Draw a perpendicular to A B by taking a point P on itself. अब हमें क्या करना है, पी पॉइंट ऐसा लेना है जिसके उस पर हमें क्या करना है, परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। तो 5.5, ठीक है, तो ये ज़ीरो से 5.5 हमने क्या ले ली, लाइन ले ली। उसके बाद हम क्या फाइंड करेंगे, एक पी पॉइंट ले लेंगे 5.5 के सेंटर में। तो 5.5 का सेंटर क्या होता है हमारे पास, जैसे कि 5 का हाफ करें तो 5 का हाफ होता है 2.5, 5.5 का, ठीक है, ये हमारे पास 2.5 का हाफ हो गया, 5, 5 है ऊपर, तो यानी कि 2.7, 2.7 पे हमने क्या करना है, पी को मार्क करना है, ठीक है। जब 2.7 पर हम पी को मार्क कर देंगे, ये हमारे पास ऐसा एक पॉइंट आ गया, पी पॉइंट। 2.7 हमने क्या करना है, एक पी पॉइंट हमने उसका हाफ लगा के बाय स्केल, तो 2.57 हमने यहाँ पर पी पॉइंट ले लेना है। उसके बाद हमने क्या करना है, एक यहाँ से हमने आर्क लगानी शुरू करनी है, सम रेडियस, अपनी मर्जी से हम कुछ भी लेट कर सकते हैं, कोई भी रेडियस, ठीक है। इस तरह से हमने ये एक 180 का हमने एक एंगल बना लेना है, ठीक है, हाफ सर्कल जिसे आप बोल सकते हैं। तो ठीक है, जो हमारा ये हाफ सर्कल है उसका एंडिंग पॉइंट ये हम लेट कर लेते हैं एक्स और वाई, ठीक है। फिर हम वाई पर कंपास का कॉर्नर रखेंगे और उसके बाद एक हम आर्क लगाएंगे। अपनी मर्जी से कोई भी आप कितने भी सेंटीमीटर की जो है कंपास ओपन कर सकते हैं। फॉर वन टाइम हम वाई पर रखेंगे और फॉर सेकंड टाइम हम एक्स पर रखेंगे, ठीक है। ये दोनों हमने आर्क लगा दी। बीच में से जो सेंटर पॉइंट है हमारा वो ह-, उस पे से हमने एक लाइन क्या करनी है, ज्वाइन करनी है पी पॉइंट तक। ये हमारा क्या है, परपेंडिकुलर है, कहाँ पर, at a point on the line, ये जो लाइन पॉइंट पर है, ठीक है। उसके बाद हमारा बी पॉइंट, बी पार्ट क्या है, draw a perpendicular to A B by taking a point Q outside the line. अब हमने क्या करना है, क्यू कोई पॉइंट ऐसा लेना है जो आउटसाइड दी लाइन है, लाइन पर कोई पॉइंट नहीं है।
ठीक है, तो ले लेंगे हम अपनी मर्ज़ी से, हमने क्या पॉइंट ले लिया ए बी, तो हमें पता ही है क्या करना है, हमें 5.5 की लाइन सेगमेंट ड्रॉ करनी है। उसके बाद हमने क्या करना है, क्यू पॉइंट पर जो हमने आउटसाइड दी लाइन लिया है, ठीक है, आउटसाइड दी लाइन लेके अपनी मर्ज़ी से कंपास ओपन करेंगे और एक ऐसे आर्क लगा देंगे जो इस लाइन को कट करे, ए बी लाइन को, गिवन लाइन को। फिर उसके बाद क्या करेंगे कि जो ए बी लाइन पर जो दो पॉइंट्स पर कट कर, कर रही है वहाँ पर कंपास रखेंगे और आर्क लगाएंगे और सेंटर पॉइंट से जो ये क्यू पॉइंट हमने लिया था उसको ज्वाइन कर देंगे। तो ये हमारा क्या है, परपेंडिकुलर है आउटसाइड दी लाइन। उसके बाद सिक्स क्वेश्चन क्या है, draw a circle radius 3.8 centimetre, take 3 point A B on the circle, let the centre the circle O, join O A O B O C. उसके बाद हमें क्या करना है, 3.8 की लाइन सेगमेंट लेनी है। 3.8 की हमने क्या ले ली, लाइन सेगमेंट ले ली, लाइन लगा ली हमने। उसके बाद हमने क्या करना है, 3.8, 3.8 हमने कंपास को ओपन करना है और O as a centre point रख के हमने क्या करना है, एक सर्कल लगा लेना है। सर्कल लगाने के बाद उन्होंने हमें क्या बोला है कि ए बी सी कोई पॉइंट लेने हैं हमें, कहाँ पर, सर्कल पर कहीं पर भी हम ले सकते हैं। मैंने अपनी मर्ज़ी से ए पॉइंट यहाँ लिया, बी और सी। फिर उसके बाद क्या करना है, ओ ए, ओ बी और ओ सी को क्या करना है, बाय स्केल हमने क्या करना है, ज्वाइन करना है। तो कंस्ट्रक्शन क्या कैसे लिखेंगे, draw a line segment 3.8 centimetre, taking 3.8 centimetre as a radius, draw a circle, taking A B C point on a circle, join A O A, O B और ओ सी। ठीक है, आज हम इतना ही करेंगे। सेवन सम आपको खुद को ट्राई करना है।